हेलो दोस्तों, Perfection Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम देख रहे हैं जैन और बौद्ध धर्म के बारे में, ठीक है। ये सामाजिक विज्ञान के इतिहास का पार्ट थर्ड है, ठीक है। तो आइए जानते हैं, सबसे पहले हम जैन धर्म के बारे में पढ़ेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जैन धर्म के जो संस्थापक थे और जिन्हें प्रथम तीर्थकर भी कहा जाता है वो थे ऋषभदेव, ठीक है, ऋषभदेव। और अंतिम तीर्थकर और चौबीसवें जो थी जो कि थे उनका नाम था महावीर स्वामी, महावीर स्वामी। अब देख लेते हैं महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था। तो मैं आपको बता दूं 540 ईसा पूर्व में कुंडल ग्राम में, ठीक है, कुंडल ग्राम वैशाली में हुआ था इनका जन्म। इनके पिताजी का नाम था राजा सिद्धार्थ, राजा सिद्धार्थ इनके पिताजी का नाम था। आगे देखते हैं इनकी माता का नाम था त्रिशला, ठीक है, जो कि लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। आगे देखते हैं इनकी पत्नी का नाम, पत्नी का नाम था यशोदा। इनकी पुत्री का नाम देखते हैं तो इनकी पुत्री का नाम था अनोजा प्रियदर्शनी, ठीक है, अनोजा प्रियदर्शनी। आगे बढ़ते हैं, महावीर के बचपन का नाम अगर हम देखें तो उनका नाम था वर्धमान, ठीक है, उनके बचपन का नाम वर्धमान था। पॉइंट थर्ड थ्री है हमारा ग्रह त्याग। तो ग्रह त्याग की जो बा, आ, बात आती है तो इसमें तीस की उम्र में जब महावीर स्वामी तीस वर्ष के हो गए थे, अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से इन्होंने आज्ञा प्राप्त की थी और आज्ञा प्राप्त करके वह ग्रह त्यागा था उन्होंने, ठीक है। उन्हों उनके द्वारा दी गई तीन शिक्षा तीन शिक्षा थी। कौन कौन सी थी? हिंसा न करना, सदा सत्य बोलना, चोरी न करना, ठीक है, और एक और थी संपत्ति न रखना, ठीक है, चार हो गई। हिंसा न करना, सदा सत्य बोलना, चोरी न करना और संपत्ति न रखना। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ पॉइंट पे आते हैं। फोर्थ पॉइंट है ज्ञान प्राप्ति। तो 12 वर्ष की तपस्या के बाद जब वो बयालीस वर्ष के हो गए थे तो बयालीस की उम्र में उन्होंने साल वृक्ष के नीचे संपूर्ण ज्ञान का बोध हुआ था। साल वृक्ष के नीचे इनको संपूर्ण ज्ञान का बोध हुआ था। और मैं आपको बता दूं कि इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने के कारण इन्हें जीन, ये जीन कहलाए थे, ठीक है, और इनके अनुयायी जो थे उन्हें जैन कहा जाता है। आगे देखते हैं, महावीर के प्रथम अनुयायी उनके दामाद जिन जिनका नाम था जामिल, जो कि प्रियदर्शनी के पति थे, ठीक है, इनकी बेटी के पति थे। आगे बढ़ते हैं, संप्रदाय पे आते हैं। तो संप्रदाय की अगर बात की जाए तो मैं आपको बता दूं इनकी दो संप्रदाय थे, ठीक है, दो संप्रदाय थे। कौन कौन से? एक था श्वेतांबर और एक है दिगंबर। अब इन दोनों के बारे में हम पूरा जानेंगे। लगभग 40 वर्षों के बाद जब 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा था, जिसमें भद्रबाहु जो थे वो अपने शिष्यों को लेकर कहाँ चले गए थे? कर्नाटक। और स्थूलभद्र, स्थूलभद्र जो थे वो मगध में ही थे। ठीक है, आगे भद्रबाहु के वापस लौटने पर, जब भद्रबाहु वापस मगध लौटे तो क्या हुआ, इनके बीच कर, मतलब गहरा मतभेद हुआ, जिसके कारण जैन धर्म जो है दो संप्रदाय में विभक्त हो गया, एक श्वेतांबर और एक दिगंबर। अब इसके बारे में जान लेते हैं ये क्या होते हैं। तो श्वेतांबर जो था, श्वेतांबर जो थे वो स्थूलभद्र के शिष्य थे, स्थूलभद्र, स्थूलभद्र के शिष्य थे, और दिगंबर जो है वो भद्रबाहु के शिष्य थे। तो श्वेतांबर में क्या होता है, जो श्वेत वस्त्र धारण किए हुए थे उन्हें श्वेतांबर कहा जाता है, और दिगंबर में जो नग्न रहने वाले हैं उन्हें दिगंबर कहा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्स पॉइंट है हमारा त्रिरत्न। त्रिरत्न की बात करें तो इसके त्रिरत्न थे, एक था दर्शन, ज्ञान और आचरण। ठीक है, ये त्रिरत्न थे। आगे सेवन पॉइंट है हमारा मृत्यु। तो मृत्यु की अगर हम बात करें तो बहत्तर की वर्ष में, बहत्तर साल के जब हो गए थे ये, बहत्तर की वर्ष में इनकी मृत्यु हुई चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व, ठीक है, बिहार के पावापुरी में, ठीक है, बिहार के पावापुरी में इनकी मृत्यु हो गई थी। चलो कुछ और जान लेते हैं इनके बारे में। तो इनमें ईश्वर की मान्यता नहीं थी, केवल ये आत्मा, आत्मा में विश्वास रखते थे। ठीक है, खजुराहो में जो जैन मंदिर है इनका निर्माण चंदेल शासकों ने करवाया था। ठीक है, जैन तीर्थकर की जीवनी भद्रबाहु द्वारा रचित कल्पसूत्र में है। ठीक है, ये कुछ प्रमुख बातें जो अधिकतर एग्जाम में आती रहती है, तो मैंने आपको बता दी। आगे है इस धर्म को मानने वाले कुछ राजा के अगर हम नाम देखें तो मैं आपको बता दूं, एक उदयन, चंद्रगुप्त मौर्य, वंदराजा और राष्ट्रकूट और चंदेल शासक। ठीक है, ये कुछ राजा हैं। प्रथम जैन सभा तथा प्रथम जैन सभा जो हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी और जिसके अध्यक्ष थे स्थूलभद्र। ठीक है, आगे अगर हम जानें तो मैसूर जिले के श्रवण बेगोला, श्रवण बेगोला में गोमतेश्वर की जैन तीर्थकर की मूर्ति स्वतंत्र रूप से खड़ी है, जो कि विश्व की मूर्तियों का अनुपम उदाहरण है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म के बारे में अगर हम जानते हैं तो बौद्ध धर्म के बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इनके जो संस्थापक थे उनका नाम था महात्मा बुद्ध।
ठीक है, अब इनके जन्म के बारे में जानते हैं। तो इनका जो जन्म था वो कपिल वस्तु में, कपिल वस्तु के शासक इनके पिताजी जो थे कपिल वस्तु के शासक थे, उनका नाम था शुद्धोधन, शुद्धोधन। ठीक है, उनके परिवार में हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में लुम्बिनी नामक गांव में हुआ था। ठीक है, आगे जानते हैं, अगर हम इनके बचपन का नाम जाने तो बचपन का नाम था इनका सिद्धार्थ। इनका विवाह जो था सोलह की उम्र में हुआ था। इनकी पत्नी का नाम था यशोधरा। इनके पुत्र का नाम था राहुल और इनकी माता का नाम था माया देवी। ठीक है, माया देवी इनकी रियल माता थी, जिनकी मृत्यु इनके जन्म के सात दिन में हो गई थी। सात दिन बाद इनकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद इनका जो लालन पोष, जो लालन पालन था वो उनकी सौतेली माँ ने किया था। उनका नाम था प्रजापति, सॉरी प्रजापति गौ गोमती। ठीक है, इनकी सौतेली माँ थी। आगे हम देखते हैं, कपिल वस्तु की जब सैर पे ये निकले थे तो इन्होंने चार दृश्य देखे थे। वो चार दृश्य कौन कौन से मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला था एक बूढ़ा व्यक्ति, ठीक है, एक बीमार व्यक्ति था, थर्ड था एक शव और चौथा था सन्यासी। ठीक है, ये चार दृश्य जो थे इन्होंने देखे थे। आगे देखते हैं, इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज भी कहते हैं। आगे दे रखा है गृह त्याग। तो गृह त्याग की जो घटना है इनकी मैं बता देता हूं आपको। सबसे पहले क्वेश्चन बनता है गृह त्याग की घटना को क्या कहा जाता है, तो महाभिनिष्क्रमण। ठीक है, गृह त्याग की जो घटना है इनकी महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। घर त्यागने के बाद इन्होंने, इनके जो पहले गुरु थे वो थे, यहां लिख देता हूं मैं, आलार कलाम। ठीक है, इनके जो फर्स्ट गुरु थे वो थे आलार कलाम। छह वर्ष की तपस्या, छह वर्ष की कठोर इन्होंने तपस्या की थी। उसके बाद पूर्णिमा की रात को पीपल के पेड़ के नीचे कलगु नदी के किनारे इनको जो है ज्ञान प्राप्त हुआ था। ठीक है, ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ बुद्ध के नाम से जाने जाते थे। बुद्ध के नाम से कब जाने गए? जब उनको ज्ञान प्राप्त हो गया। आगे है, बुद्ध ने अपना जो प्रथम उपदेश दिया था वो सारनाथ में दिया था। ठीक है, सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया था इन्होंने प्रथम अपना उपदेश। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। प्रथम अनुयायी शासक, फोर्थ पॉइंट है हमारा प्रथम अनुयायी शासक। तो इसके बारे में अगर जाने हम तो बिंबिसार, प्रसेनजित और उदयन, ठीक है, और भी थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बुद्ध की अगर मृत्यु के बारे में हम जानें तो इनकी जो मृत्यु थी वो 80 की वर्ष में, 80 साल के जब हो गए थे ये, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ठीक है, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनारा, कुशीनारा देवरिया यूपी, जो कि यूपी में है, इनकी जो मृत्यु थी उसका कारण था चुंद द्वारा अर्पित भोजन के कारण। ठीक है, चुंद द्वारा जो अर्पित भोजन था उनके कारण उसके बाद जो कहा जाता है कि इनकी मृत्यु हो गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। त्रिरत्न के बारे में अगर हम जानें तो इनके जो त्रिरत्न थे वैसे तो सबको पता है, बुद्ध, धम्म और संघ। ठीक है, आगे हम जानते हैं कि हाँ, एक बात मैं आपको यहाँ पे बताना भूल गया कि इनकी मृत्यु जो हुई थी उससे महापरिनिर्वाण कहा गया है। ठीक है, उनकी मृत्यु के बाद महापरिनिर्वाण कहा गया है। इस धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता थी। ठीक है, आगे हम अगर जाने, मृत्यु की जान लिया, त्रिरत्न जान लिया, आगे बढ़ते हैं हम। Question number sorry point number eight है हमारा अनुयायी। तो इसके इनके जो थे दो भागों में बटे हुए थे अनुयायी। कौन कौन से थे? एक थे भिक्षुक और सेकंड थे उपासक। अब मैं आपको बता देता हूँ, भिक्षुक जिनको जिन्होंने संन्यास ग्रहण कर लिया था, जो संन्यास संन्यासी थे उन्हें भिक्षुक कहा जाता है या कहा जाता था, और जो उपासक है मतलब गृहस्थ जीवन व्यतीत करते उन्हें उपासक कहा जाता था। आगे मैं आपको बता दूं कि बौद्ध धर्म सॉरी बौद्ध संघ में सम्मिलित होने की जो न्यूनतम आयु थी वो थी पंद्रह वर्ष। ठीक है, आगे दे रखा समानता, नाइन्थ पॉइंट हमारा समानता। समानता के बारे में हम जानें तो अनिश्वरवाद से संबंध में बौद्ध और जैन धर्म दोनों में समानता है। ठीक है, अनिश्वरवाद। आगे देखते हैं, बुद्ध की जो प्रथम मूर्ति संभवतः मथुरा कला में अंकित की गई थी। ठीक है, मथुरा कला में अंतर्गत बनाई गई थी। आगे तिब्बत, भूटान और पड़ोसी जितने भी देश है वहां पे बौद्ध धर्म का जो प्रचार था वो गुरु रिनपांच ने किया था। रिनपांच ने इनका प्रचार किया था। बुद्ध की अगर हम सबसे विशाल प्रतिमा की बात करें, बुद्ध की, गौतम बुद्ध की, तो चीन के दक्षिण में स्थित सिचुआन प्रांत में, सिचुआन प्रांत के एक शहर लेशान, ठीक है, लेशान में इकहत्तर मीटर या फिर 233 फीट ऊंची प्रतिमा थी, जो कि लाल बलुआ पत्थर, लाल बलुआ पत्थर जो आ, एमी पर्वत, एमी पर्वत को तराश कर बनाया गया था, जिसे कि दुनिया की सबसे ऊंची पत्थर की प्रतिमा मानी जाती है। ठीक है, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण भी किसने करवाया था? राष्ट्रकूटों ने। ये कुछ हमारे महत्वपूर्ण पॉइंट थे जिसे हमने जाना है आज इस वीडियो में हमने देखा है। अगली जो हमारी वीडियो होगी वो मौर्य और गुप्त वंश के ऊपर होगी, वो मैं बहुत जल्द ही लेके आऊँगा। ये वीडियो हमारी थोड़ी सी लेट हो गई थी, तो अगला जो हमारा वीडियो होगा वो चौथी वीडियो होगी। अभी हमने तीसरी वीडियो देखी है। तो ये वीडियो आई होप आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।